नमस्कार तो कल का आपने मुकाबला देखा ATK Mohun Bagan versus Hyderabad FC. तो ये एक ऐसा मुकाबला था जिसमें मैं कह सकता हूँ कि 90 मिनट कब खत्म हो गए पता नहीं चला। मतलब दोनों टीम इतना इक्वल गेम प्ले, इतना अच्छा गेम प्ले किया कि समय कब निकल गया 90 मिनट पता ही नहीं चल पाया। और देखिए दोनों टीम में इतने अच्छे अटैकिंग प्लेयर्स है कि मुझे ऐसा लगा था कि इस मैच में काफी गोल्स हमको देखने को मिलेंगे, मतलब जीरो जीरो तो बिल्कुल नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन अभी होता है कभी-कभी गोल नहीं हो पाते हैं। अब देखिए अगर आप गेम प्ले की बात करें तो दोनों टीम ने काफी इक्वल गेम प्ले किया, मतलब बॉल पोजीशन के हिसाब से तो काफी इक्वल हुआ था, लेकिन अगर आप शॉट्स की बात करें तो कहीं ना कहीं ज्यादातर अच्छे शॉट्स जो है वो एटीके मोहन बागान के साइड से आए। और देखिए स्टार्टिंग में हैदराबाद एफसी को एक बहुत अच्छा चांस मिला था, जो हलीचरण ने क्रॉस डाला था और कैन इजी को एक इजी हेडर मतलब फ्री हेडर मिल गया था, जो विशाल कैथ ने बहुत शानदार सेव किया था, कहना पड़ेगा। तो वो एक ऐसा चांस था जहाँ पर हैदराबाद को लीड मिल जाती। इसके अलावा भी अगर हैदराबाद का बहुत ही अच्छा चांस जिसपे बहुत क्लोज आए थे गोल के, वो जो यासिर ने एक लॉन्ग रेंज शॉट लिया था वो एक मौका था जहाँ पर हैदराबाद एफसी जो है गोल, उनको एक गोल मिल सकता था। तो इस तरह से दो अच्छे चांसेस हैदराबाद एफसी के लिए बने थे और सेम टाइम पर दो अच्छे चांसेस एटीके मोहन बागान के लिए बने थे, जिसमें पहला तो आप बोल सकते हो जो पेट्रिटॉस ने एक फ्री किक ली थी और सुभाषिस ने एक सेकंड बॉल बना के दी थी प्रीतम कोटाल को, और कैसे प्रीतम कोटाल इस गोल को मिस करके आप देख सकते हैं विदाउट गोलकीपर वाला गोल था, और यहाँ पर प्रीतम कोटाल इसको मिस कर देते हैं, पोस्ट पे यहाँ क्रॉसबार पर मार देते हैं। तो ये मैंने उस टाइम भी कहा था कि ये अखरेगा, ये वाला जो मिस है ये अखरेगा, और वो पूरा मैच भर अखरा एटीके मोहन बागान को, क्योंकि गोल उनको मिला नहीं। और सेकंड हाफ में भी एटीके मोहन बागान को बहुत ही अच्छा चांस मिला था, मतलब ये जो मनवीर यहाँ पर निकले थे और मनवीर के पास थे दो ऑप्शन, एक तो पेट्रिटॉस थे और एक थे ह्यूगो बोमास सेकंड पोस्ट पे। अब यहाँ पर पता नहीं क्या डबल माइंड हुए मनवीर सिंह और उन्होंने शॉट लेने की सोची, शॉट भी उन्होंने जो कीपर के ऊपर मार दिया। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पर ह्यूगो बुमोस एक बहुत अच्छा ऑप्शन बन सकते थे, अगर वो यहाँ पर पास खिला देते तो मे बी एक गोल तो मिल जाता। और देखिए स्टार्टिंग इलेवन में मैंने आशिक को बहुत मिस किया, क्योंकि मैंने पहले कहा था कि आशिक जो क्रिएटिवनेस आजकल दे रहे हैं वो लिस्टन कोलासो से हमको देखने को नहीं मिल रही, क्योंकि वो आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं। तो लिस्टन कोलासो ने वैसे देखिए लिस्टन कोलासो ने काफी ट्राई किया कि वो गोल स्कोर कर पाए, काफी उन्होंने गेम में आने की कोशिश करी, काफी इंपैक्ट डालने की कोशिश करी, लेकिन देखिए ड्रिबलिंग की क्वालिटी देखें तो ड्रिबलिंग उनकी अच्छी नहीं हो रही थी, क्रॉसेस वो नहीं आ रहे थे क्योंकि उस टाइप के अटैक्स नहीं बन रहे थे एटीके मोहन बागान के। लेकिन शॉट्स लेने का बिल्कुल ट्राई कर रहे थे, कटिंग लेके शॉट्स लेने का ट्राई कर रहे थे, ऑन टारगेट शॉट्स भी मारे, लेकिन थोड़ा सा वीक शॉट्स रहे। तो लेकिन लिस्टन ने कोशिश करी, मैं उसके लिए थोड़ी सी तारीफ करना चाहूँ क्योंकि वो एक ऐसा प्लेयर है जिसको हम वापस जरूर देखना चाहते हैं, क्योंकि जो पिछला सीजन उनका निकला है उसका अगर अभी 60-50% भी मिल जाए ना हमको तो भाई एक तरफा प्लेयर है वो। तो बिल्कुल हम चाहेंगे कि अभी सेकंड लेग में शायद उनकी तरफ से कुछ अच्छा दिखे, लेकिन मैं एक और चीज चाहूंगा कि आशिक अगर सेकंड लेग में आ जाए वापस तो बहुत कमाल बात हो जाएगी, क्योंकि आशिक की बहुत जरूरत चल रही है। और देखिए गेम प्ले की बात करें तो स्टार्ट में जो हैदराबाद एफसी डोमिनेट कर रही थी, मतलब बॉल पोजीशन के हिसाब से बोल लें या फिर अटैकिंग के हिसाब से बोले तो स्टार्ट फर्स्ट हाफ में खासकर बहुत शानदार खेल रही थी। मतलब मुझे तो ऐसा लग रहा था कि हैदराबाद एफसी की साइड से हमको पहला गोल मिलेगा, लेकिन फिर धीरे धीरे एटीके मोहन बागान भी गेम में आने लगी तो हमको गेम थोड़ा इक्वली दिखने लगा। तो देखिए डिफेंसिव दोनों टीमें बहुत बेटर कर रही थी, बहुत अच्छी डिफेंडिंग कर रही थी, कुछ सिली मिस्टेक्स हो रही थी, लेकिन डिफेंसिवली तो दोनों टीम बहुत बेटर थी। फिर मिड के ऊपर अगर आप जाते तो मिड में हैदराबाद एफसी बहुत अच्छी थी और इनकी जो मिड एटी के मोहन बगान की, भाई वो गायब चल रही थी। मतलब ह्यूगो बुमोस जो थे, उनका कोई परफॉर्मेंस दिखा ही नहीं। तो ज़्यादा डिफेंसिव साइड खेलने के कारण जो मैक्यूक थे, उनका गेम हमको बिल्कुल दिखा, लेकिन है ना, जो एटी के मोहन बगान थी, थोड़ा सा काउंटर्स पर जाने की कोशिश कर रही थी तो ह्यूगो बुमोस जो थे, उतना गेम में आ नहीं पाया शुरू से आखिरी तक। और वहीं पर अगर आप हैदराबाद एफसी की बात करें तो उनकी डिफेंस तो अच्छी कर ही रही थी, साथ ही साथ उनकी मिड भी बहुत अच्छा कर रही थी, जैसे साहिल की बात करें तो अच्छा होल्ड अप प्ले कर रहे थे, है ना, उनके अटैक्स नहीं बनने दे रहे थे एटी के मोहन बगान के। और हरेरा की बात करें तो हरेरा बहुत अच्छा है ना, अटैकिंग में संभाल रहे थे, और आगे के का जो इंपैक्ट हमको दिख रहा था गेम में, बहुत ही शानदार। और सिवेरियो उतना गेम में आ नहीं पाए, लेकिन फिर भी के बहुत अच्छा कर रहे थे, तो सिवेरियो एक टाइप से सपोर्ट उनका अच्छा मिल रहा था के को, सिवेरियो का। तो है ना अटैकिंग साइड भी हैदराबाद एफसी बहुत अच्छी थी, मिड भी बहुत अच्छा कर रही थी, और डिफेंसिव साइड बोलेंगे तो बहुत शानदार आप देख सकते हैं, आकाश मिश्रा के रन्स आप देख ही सकते थे, इधर से निखिल पुजारी भी काफी अच्छा कर रहे थे। तो मतलब डिफेंसिव वाइज तो दोनों टीम, डिफेंस तो दोनों टीम की बहुत अच्छा करी, लेकिन मिड में थोड़ा सा और अटैकिंग साइड बोलेंगे तो थोड़ा सा एटी के मोहन बगान ने कहीं ना कहीं लैक करा। लेकिन मैं एक बात बिल्कुल कहना चाहूंगा कि भाई सेकंड लेग बहुत जोरदार होने वाला है, और सिर्फ एटी के मोहन बागान और हैदराबाद एफसी का ही गेम बहुत खतरनाक नहीं होने वाला है, मुंबई सिटी और बेंगलुरु का गेम भी भाई डबल खतरनाक होने वाला है, क्योंकि दोनों मुकाबले ऐसी जगह पर रुके हुए हैं, इनका जीरो जीरो चल रहा है, उनका वन जीरो से डाउन चल रहा है मुंबई सिटी, तो उनको बहुत खतरनाक फाइट देना है। तो बहुत भयंकर, मतलब कि मैं तो ये समझूंगा कि भाई बहुत शानदार, बहुत ही है ना, अगर आपने मिस किए होंगे पहले लेग तो अब दूसरा लेग तो आपको मिस करने नहीं, क्योंकि ये अब मेन मैच है, ये मैंने इसको देख लिया तो आपने ऐसा समझ लो कि फाइनल का पूरा मजा इधर ही ले लिया, तो इस टाइप का है। और देखिए छेत्री ने साफ साफ बोला है कि मुंबई सिटी को बहुत डिफिकल्ट होने वाला है, क्योंकि अब जो है हम होम में खेलने वाले हैं, तो मुंबई सिटी को काफी डिफिकल्ट होने वाला है, चाहे वो कितनी अच्छी टीम हो, यहां से पॉइंट लेकर जाना बहुत ही टफ रहेगा। तो बहुत ही मतलब कड़ा मुकाबला, डेस बकिंघम कैसी स्ट्रेटेजी लाएंगे और एटी के मोहन बागान अब किस तरह से होम में खेलेंगे, क्योंकि एटी के मोहन बागान का होम सॉल्ट लेक स्टेडियम, वहां खेलना ज्यादा टफ होता है कंपेयर टू आप बोलेंगे हैदराबाद एफसी के होम में, क्योंकि वहां पर फैन सपोर्ट जो है वो ज्यादा मिलेगा एटी के मोहन बागान को। तो बहुत खतरनाक, मतलब सेकंड लेग तो बहुत ही रोमांचक होने वाला है, isl का खतरनाक मजा आपको देखने को मिलने वाला है। और वहीं पर isl के बाद हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं India अंडर ट्वेंटी वुमेन्स टीम जो एशिया कप क्वालिफायर खेल रही है। तो अभी आपको पता है कि हमने हमारे दो मैच देखे, दोनों मैच में हमने सेम चीजें देखी कि गोल स्कोरिंग तो हमने बहुत करी है, सिंगापुर के अगेंस्ट भी गए तो सात गोल हमने मारे, अभी इंडोनेशिया के अगेंस्ट हमने छह गोल मारे, और पॉइंट टेबल में बोलेंगे तो हम सेकंड पे चल रहे हैं, गोल डिफरेंस में एक गोल का डिफरेंस है Vietnam से, ठीक है। तो अभी हमारे लिए तो मस्ट विन वाला मैच हो गया। तो आप देख सकते हैं कि अभी हमारे पास मतलब क्या गलतियां हो रही है कि हमारे पासेस तो मतलब बहुत ही खराब चल रहे हैं, और चलो पासेस को एक टाइम हम अलग हटा भी दे तो फिनिशिंग आप सोच सकते हैं दोनों मैच में हम 10-10 गोल मिनिमम मार सकते थे, मतलब 20 गोल होते हैं हमारे, तो गोल डिफरेंस में हम एक तरफा आगे रहते हैं, ठीक है। तो हमको गोल डिफरेंस इन सब चीज़ों के ऊपर सोचना ही नहीं पड़ता। तो अभी हमारी सिचुएशन कैसी होगी, मस्ट विन मैच है, Vietnam के अगेंस्ट हमको जीतना ही जीतना है अगर हमको आगे निकलना है सेकंड राउंड में। तो तो ये जो मैच है थोड़ा सा टफ इसलिए भी होगा क्योंकि हमारे पास ज़्यादा क्या बोलेंगे प्रेशर है, क्योंकि हमको जीतना ही है। लेकिन मैं ये बिल्कुल कह सकता हूं कि हम इस मैच को जीत सकते हैं। Vietnam जो है मैंने जैसा पहले सोचा था उतनी एक तरफा टीम नहीं है जैसे उनकी मेंस में जो टीम हो चुकी है अभी, अभी अंडर ट्वेंटी में उतनी लेवल की नहीं है, भले सीनियर वुमेन्स की टीम उनकी अच्छी है लेकिन अभी अंडर ट्वेंटी की टीम उतनी बेटर नहीं है। तो we can beat them अगर हम थोड़ा सा फिनिशिंग अच्छी कर लें। अब एक ही मैच में तो इतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं हो पाएगी, लेकिन फिर भी अगर थोड़ा सा ध्यान दें फिनिशिंग के ऊपर और पासेस थोड़े से कम से कम मिस पासेस करें तो Vietnam को हराना मैं इतना डिफिकल्ट नहीं समझता हूं और हरा सकते हैं। और हमको कोई बहुत बड़े मार्जिन से नहीं हराना है, एक जीरो से भी हरा देना, दो एक से हरा दे तो we will qualify for second round. तो वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात रहेगी और हमको करना ही चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है सेकंड राउंड तो एटलीस्ट जाना चाहिए हमको। तो देखते भी क्या होता है। तो आप isl के सेमीफाइनल्स के सेकंड लेग के लिए कितना एक्साइटेड है, आपको क्या लगता है क्या हो सकता है, क्या रिजल्ट आपको देखने मिल पाएंगे या कौन सी टीम प्रोग्रेस कर पाएगी, आपको जो भी लगता है कमेंट में लिख के जरूर बताइए। और अंडर ट्वेंटी टीम के लिए भी अगर आप कुछ कहना चाहें तो वो भी आप जरूर कह सकते हैं कमेंट में। और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।